Subscribe to our channel, press the bell icon. Welcome again dear students. We are going for the second part of Miss Slippery. हमने लास्ट पीरियड में Miss Slippery का first part पढ़ा था 1.4 Miss Slippery स्टैंडर्ड 8। ये आठवीं क्लास के दूसरे वीडियो में आप तमाम का स्वागत है। हमारा वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसे ज़्यादा से ज़्यादा दूसरे स्टूडेंट तक शेयर कीजिए। चलिए शुरुआत करते हैं सेकंड पार्ट की। The bell had already rung when I reach the school. घंटी बज चुकी थी जब मैं स्कूल पहुंची। The teacher was in the classroom और टी स्कूल क्लासरूम में टीचर पहुंच चुकी थी। I sought permission to enter और मैंने टीचर से परमिशन मांगी कि मुझे अंदर आने दे। The teacher wore a frown on her face but she let me enter and told me to see her in the teacher's room. और टीचर ने मुझे गुस्से से देखा लेकिन मुझे अंदर आने दिया और फिर कहा कि मुझे टीचर्स रूम में आकर मुलाकात करनी चाहिए। Her tone was not of annoyance or anger, लेकिन उनके टोन में, उनके लहजे में कोई गुस्सा नहीं था। Yet an unknown fear made me nervous, और एक अनजान किस्म का डर मुझे नर्वस किए जा रहा था। रीएश्योरिंग माई सेल्फ, रीएश्योरिंग यानी कन्फर्मिंग, अपने आप को भरोसा दिलाते हुए, myself that she was a kind hearted teacher and would not punish me, कि वो एक रहम दिल टीचर होगी और मुझे पनिश नहीं करेगी। I reach the teacher's room with hesitant steps, और मैं झिझकते हुए टीचर्स रूम में पहुंची। The teacher greeted me with a simple smile and asked me to sit by her side. और उस्ताद ने यानी टीचर ने मुझे मेरा इस्तकबाल किया, मुझे welcome किया, मेरा स्वागत किया और मुस्कुराई और कहा कि मुझे मैं उसके बाजू में बैठ जाऊं। Her tender tone turn my sighs into sobs, और उनके रहम दिली नर्म लहजे ने, टेंडर यानी नर्म या नाजुक लहजा, टर्न my size मेरी आहों को, आहें करना यानी आहिस्ता आहिस्ता दिल में रोना, इनटू सॉब्स और वो अंदर ही अंदर जो हिचकियाँ लेते हैं उसके लिए सॉब्स ये वर्ड यूज़ करते हैं। She pulled her chair close to mine and patting me on the head. उन्होंने अपनी कुर्सी मेरे करीब में ला लिए और उन्होंने वो मुझे थपकियाँ देने लगी। What makes you cry my child, मेरी बच्ची तुम क्यों रोती हो? I haven't said a word to you, मैंने तुम्हें एक लफ्ज़ भी नहीं कहा। After brief pause she continued, थोड़े वक्फे की रुकावट के बाद उन्होंने कहा, tell me what you your trouble is, मुझे बताओ तुम्हारा क्या तकलीफ़ है। ट्रबल यानी तकलीफ़।
Confide in me, confide share a secret, यानी कि कोई कॉन्फिडेंशियल बात को आपने दूसरों से शेयर करना है। For me I not like a sister to you, क्या मैं तुम्हारी बहन जैसी नहीं हूँ। A rare thrill, thrill great joy, यानी बहुत ही ज़्यादा खुशी हो जाना। एक कामयाब सी जो खुशी थी, ran through my entire frame, मेरे पूरी सरायत में, मेरे पूरे जिस्म में दौड़ गई। For a moment I felt I should cling cling to her and cry and cry. एक लम्हे के लिए, एक मोमेंट यानी एक लम्हा, एक क्षण के लिए मैंने सोचा कि मैं उन्हें भींच लूँ, यानी अपने गले लगा लूँ और ज़ोर ज़ोर से रोऊँ। Of course I did not do so, यकीनन मैं ऐसा नहीं कर सकी। But I kept gazing at her with tearful eyes, मैं उनकी तरफ देखते रही, घूरती रही आंसू भरी निगाहों से। टेंडरली टीचर कंटिन्यूड, नज़ाकत से टीचर ने अपनी बात को जारी रखा। Do you do you know the meaning of दीदी, क्या तुम्हें दीदी के मीनिंग मालूम है? दीदी यानी बाजी, बड़ी बहन को कहते हैं। It means elder sister, इसके मायने होते हैं बड़ी बहन। Won't you tell your sister your troubles, क्या तुम अपनी बड़ी बहन से अपनी परेशानियां नहीं बताओगी? एमिड सॉब्स I said, और हिचकियों के दरमियान मैंने कहा, the girls keep teasing me, लड़कियां मुझे परेशान करती रहती हैं। She laughed, वो हंसी। Why are you scared of them, तुम उनसे क्यों डरती हो? If you cry like this, अगर तुम इसी तरीके से रोती रहोगी, they will pester you all the more, वो तुम्हें और ज़्यादा परेशान करेगी। सो इग्नोर देम, उन्हें नज़रअंदाज करो। Who is your friend, तुम्हारी कौन दोस्त है? I shook my head and teacher smiled, मैंने अपना सर हिलाया और टीचर मुस्कुराई। It seemed the teacher had poured her smile into my eyes, और ऐसा लग रहा था कि टीचर ने अपनी मुस्कुराहट मेरी आंखों में उंडेल दी हो। पोर करना यानी उंडेल देना। Like to like to be my friend she said, क्या तुम मेरी दोस्त बनना चाहोगी? टीचर ने कहा क्या तुम मेरी दोस्त बनना चाहोगी? The bell rang, और घंटी बज गई। She rose, वो खड़ी हो गई। With a tender pat on my back, और हल्की सी नज़ाकत भरी थपकी मेरे पीठ पर दी। She said, और उसने कहा, लिसन सुनो, you were a sister all right, तुम अब मेरी बहन हो। Now you are a friend too, अब तुम मेरी दोस्त भी हो। But I like my friends to be brave, लेकिन मुझे बहादुर दोस्त पसंद है। You have got to try to be brave, तुम्हें अपने आप को बहादुर बनाना होगा। I will always stand by you, stand by यानी कि साथ में खड़े रहना।
Rest assured my little pal. Pal आमतौर पर ये फ्रेंड को कहते हैं, अपने छोटे दोस्त को कहते हैं। रेस्ट एश्योर्ड यानी यकीन रख, यकीन जानो मेरी छोटी दोस्त। Now rise and hop off to your class. Hop off जल्दी से दौड़ जाना, चलो उठो जल्दी से दौड़ जाओ अपनी क्लास को। Excitement made my face flush. Excitement से मेरा जो चेहरा है वो दमक उठा। फेस फ्लश यानी दमकना। Red hot to the ear tips और पूरा लाल बुंद हो गया का, कान की लोए तक। Never before had anyone lavished love on me और किसी ने भी इस किस्म की मोहब्बत मुझ पर उंडेली नहीं थी। लैविश्ड यानी पोर्ड इन ग्रेट क्वांटिटी, उंडेलना। Thus and there was my teacher who had spontaneously accepted me as a sister. इस तरीके से मेरी जो टीचर थी उन्होंने स्पॉन्टेनियसली अचानक से, एट वंस अचानक से मुझे अपनी बहन के तौर पर कबूल कर लिया, अ फ्रेंड और दोस्त भी बन गई। I was beyond myself with joy. To be beyond oneself, to lose control of oneself. मैं अपने आप से बाहर हो गई थी, खुशी के मारे में फटी जा रही थी। I wanted to chuckle, to burst into near hysterical laughter. Chuckle यानी कि चहचहाना, to burst into near hysterical laughter और हिस्टेरिकल यानी बेलगाम किस्म की हंसी से हंसना और खुशी मनाना। On winged feet I ran to my class और ऐसा लग रहा था कि मेरे ख़दमों को पंख लग गए हैं। मैं दौड़ती हुई क्लास में गई। Soon I was lost in a rare reverie और अचानक मैं एक ख्वाब से बाहर आ गई। रेयर यानी कामयाब किस्म का, रेवरी रेवरी ड्रीमी स्लीप यानी जिसमें ख्वाब आता है ऐसी नींद। I forgot that I was sitting in a class of wild girls whose prime pastime was teasing me. और मैं उस क्लास की की लड़की थी जहाँ पर जंगली लड़कियाँ, वाइल्ड गर्ल्स यानी जंगली लड़कियाँ, हुज प्राइम पास टाइम जिनका सब प्राइम यानी बहुत ही अहम, मोस्ट इम्पॉर्टेंट पास टाइम ये था कि मुझे तंज करे, तकलीफ़ दे। ड्यूरिंग द ब्रेक, ब्रेक के दौरान, वक्फे के दौरान, the water bottle that I was drinking from fell on me and I got fully drenched. पानी की बॉटल जिस जिससे मैं पानी पिया करती थी वो मुझ पर गिर गई और मेरा मैं पूरी तरीके से भीग गई। ड्रेंच्ड यानी भीग जाना। Right in front stood Maya and Chanda और मेरे सामने माया और चंदा खड़ी थी। Laughing away to their heart's content और वो अपने दिल को तस्कीन दे रही थी, सुकून दे रही थी हंसते हुए। चंदा टीज्ड, चंदा ने तंज किया। From the slippery hands of Slippery the slippery bottle went slip यानी कि फिसलनी के फिसल भरे फिसल भरे हाथों से बोतल भी फिसल गई। स्लिप स्लिप फिसल फिसल and now let's watch the fun said Veena और अब मज़ा लो वीना ने कहा।
I was squeezing the water out of my wet frock. I was squeezing, squeezing यानी निचोड़ना, मैं निचोड़ रही थी water out of my wet frock, मेरे गीले फ्रॉक से। रिमेम्बरिंग द टीचर्स वर्ड्स, और मैं टीचर के अल्फाज को याद कर रही थी। I turn my back to them, और मैं उन उन उनसे पीछे मुड़ गई। एंड इग्नोर्ड देम कम्प्लीटली, और उन्हें मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज कर गई। दे वर नॉन प्लास्ड, और वो बिल्कुल ही कंफ्यूज हो गए और सब परेशान हो गए। एंड वेंट अवे, और वहाँ से चले गए। I sensed a feeling of victory, मैंने महसूस किया कि जैसे मैं जीत रही हूँ। Before the school closed for the day, इससे पहले कि स्कूल का दिन ख़त्म हो जाए, the teacher came to the classroom again and said to me, teacher दोबारा क्लासरूम में आई और मुझसे कहा, from today you are going to be responsible for bringing the register, chalk and duster every morning. आज से तुम्हारी जिम्मेदारी है कि तुम रजिस्टर, चॉक और डस्टर हर सुबह में लाकर क्लास में रखो। Come take this key, carry these notebooks to the teacher's room, count them and keep them in my drawer. Ask the peon to show you my drawer. यहाँ पर आओ, ये चाबी लो, ये नोटबुक सारे जमा करो, टीचर्स रूम में रखो ले जाकर, और इन्हें गिन लो, गिन कर मेरे ड्रॉअर में रख देना, और चपरासी से, प्यून यानी चपरासी से पूछना कि मेरा ड्रॉअर कहाँ है। My otherwise trembling legs were now filled with someone miraculous strength, और अभी जो मेरे लड़खड़ाने वाले पैर थे वो एक जादुई किस्म की ताकत से मजबूत हो गए थे, भर गए थे। आई रश्ड एंथुसियास्टिकली, और मैं तेज़ी से जो पुरजोश अंदाज में दौड़ती हुई चली गई। Completed the assigned job in a jiffy, assigned यानी जिसे अलॉट किया गया है, और दी गई जिम्मेदारी मैंने फौरी निभाई। In a jiffy within no time यानी बहुत जल्दबाजी में। When I placed the key on the teacher's table, she looked at me and smiled. I smiled back. और जब मैंने टीचर के टेबल पर वो चाबी रखी तो वो मुस्कुराई और मैं भी उन्हें देखकर मुस्कुराई। I was thrilled from top to toe, और मैं थ्रिल यानी कि कांप गई ऊपर से नीचे की तरह, नीचे की तरफ, और जज्बात में सरशार हो गई। I felt my little heart inflate with pride, inflate fill up and enlarge. मैंने महसूस किया कि मेरा छोटा सा दिल वो भर गया है और बड़ा हो गया है। विथ प्राइड, फ़ख्र के मारे।
I found no awkwardness in moving about, और मैंने कोई ऑकवर्डनेस यानी कि अनकंफर्टेबल फीलिंग नहीं महसूस की आगे बढ़ने में। In my still wet frock, जो कि मेरा अभी भी गीला फ्रॉक था। Nor was there any trace of fear, और अब खौफ का कोई शायबा भी नहीं था। वाइल रिटर्निंग होम, जब मैं घर वापस आ रही थी। Adapted from the story by Popti Hiranandani, और ये कहानी पोपटी हीरानंदानी के कहानियों के मजमुए से ली गई है। उम्मीद है कि ये वीडियो पसंद आया होगा। अगले वीडियो में हम सरगर्मियों के साथ, एक्टिविटीज़ और English वर्कशॉप के साथ हाजिर होंगे। तब तक के लिए गुड बाय।